Namaskar to everyone. I am Achala. Today I am gonna teach you the poem A House, A Home. What is the difference between a house and a home? क्या फ़र्क होता है दोनों के बीच में, एक House में और एक होम में? Discuss it with your partner, या अपने पार्टनर से, सहपाठी से, जो भी है आपके साथ पढ़ने वाला है या आपके पार्टनर है, उससे आप डिस्कस कर सकते हो, उससे इस बारे में और पूछ सकते हो कि ये दोनों में डिफरेंस क्या है। Then read the poem, उसके बाद आप इस पोएम को रीड करिए। What is A House? एक House क्या होता है? It's brick and stone, ये ईंटों से और पत्थरों से बना होता है। एंड वुड दैट्स हार्ड, एक हार्ड मटेरियल के मतलब कठोर चीज़ की बनी हुई वुड होती है, उससे बना होता है। सम जिसमें कि कुछ विंडोज़ होती है जो कि कांच की बनी होती है। एंड परहैप्स अ यार्ड, एक यार्ड होता है, एक आंगन होता है। परहैप्स मीन्स टू शायद, शायद एक, अ, आंगन होता है, ये आंगन लाइक कॉर्टयार्ड होता है, ठीक है। And it's eaves and chimney, इसकी जो like eaves means to edge of roof, roof की जो कॉर्नर्स होते हैं, जो छत होती है उसकी किनारे होते हैं, और जो चिमनीज होती है। एंड टाइल फ्लोर्स, और जो फ्लोर बना रहता है वो लाइक टाइल का बना रहता है। तो ये सारी चीज़ें। And stucco and roof and lot of doors, इसकी जो stucco means to decorative plaster जो कि दीवारों पे चढ़ा रहता है, और इसकी जो छत होती है, मतलब इन सब चीज़ों से एक House बना रहता है, और उसमें खूब सारी क्या होते हैं, डोर्स होते हैं, जैसे हमारे House में भी होते हैं, ठीक है। ये सारी जो डेफिनेशन है, this is all about House, कि House क्या होता है। But if we talk about A Home, एक होम की बात करें तो क्या डिफरेंस होता है, क्या अंतर होता है दोनों के अंदर। What is A Home? Home क्या होता है? It's loving and family, वो बहुत प्यारा होता है जिसमें हमारी फैमिली होती है, और फैमिली, ये फैमिली होती है। एंड डूइंग फॉर अदर्स, जो कि दूसरों के लिए करते हैं, हमेशा क्या करते रहते हैं, हमेशा दूसरों के लिए ही करते रहते हैं। इट्स ब्रदर एंड सिस्टर, ये ब्रदर और उसमें ब्रदर होते हैं, हमारे भाई होते हैं, हमारी बहनें होती हैं। एंड फादर्स एंड मदर्स, हमारे मदर एंड फादर्स होते हैं, ठीक है। लाइक ब्रदर सिस्टर होते हैं, कज़िन ब्रदर है ना, एक ही जैसे चाचा के होते हैं, ताऊ जी के होते हैं, ओके। अगर हम जॉइंट में रह रहे हैं तो लाइक मदर्स फादर, तो इन सब के बीच में ये एक फैमिली बनती है। It's unselfish acts, unselfish like selfish क्या होते हैं, अगर आप किसी चीज़ को अपने ही, अपना ही सोचकर, सिर्फ अपना अपना सोचना ही सेल्फिशनेस होती है, ठीक है। अनसेल्फिशनेस मतलब खुद का ना सोचकर दूसरों के बारे में सोचना, ठीक है। It's unselfish acts, acts means to activity हो रही है, लाइक कोई इंसिडेंट हो रहा है कि जो भी आप काम करते हो, जो डीड डिड्स होते हैं आपके, वो क्या होते हैं, अनसेल्फिश होते हैं।
मतलब आप दूसरों के लिए करते हो, अपना नहीं सोचते हो। बहुत एंड काइंडली शेयरिंग, आप काइंडली होते हो, बहुत ही केयरिंग होते हो दूसरों के लिए। Sharing and showing your love, sharing करते हो आप एक दूसरे से बांटते हो और अपना शो करते हो अपना लव वंस के लिए, एक एक जने के लिए, अपने हर एक फैमिली के मेंबर के लिए आप अपना प्यार जाहिर करते हो, उसके लिए काम करके, ऐसा अन अनसेल्फिश एक्ट करके आप क्या करते हो, दूसरों के लिए, अपने को छोड़कर दूसरों के लिए, मतलब अपने फैमिली मेम्बर्स के लिए क्या करते हो, अपना प्यार दर्शाते हो। And you are always caring, और आप हमेशा उसकी केयर करते हो। तो यही एक क्या बताया है, एक House और होम में फ़र्क पड़ता है। House बनता है, House आप कैसे भी बना सकते हो, ओके, वो सिर्फ एक तरह से एक पैसों का बना हुआ होता है, लेकिन होम बनाना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि होम बनता है आपके प्यार से, आपकी फैमिली से, ठीक है। सो एक डिफरेंस बताया है ऑथर ने कि House और होम में क्या फ़र्क होता है। Okay, let's do some question answer like working with the poem. A house is made up of, house किसका बना होता है? ओके, तो house is made up of, like किससे बना होता है? ब्रिक से बना होता है, स्टोन से, हार्ड हार्डवुड से, ग्लास, स्टुको, टाइल्स। ओके, तो इन सब चीज़ों से बना रहता है। इट हैज़, इट हैज़ मतलब इसमें क्या क्या चीज़ें होती है, तो इसमें कई बार like in it has glass window, sometimes courtyard, eaves, chimneys, ठीक है, टाइल फ्लोर, रूफ, डोर्स, ये सारी चीज़ें होती है इसमें। होम इज़ मेड बाय, अब होम बोला है इसमें, होम किससे बनता है? हमारे प्यार से। सो एक fam a home is made by a loving family which cares for one another, जो हम एक दूसरे की क्या करते हैं, केयर करते हैं। And shares everything among themself, और हम क्या करते हैं, शेयर करते हैं एवरीथिंग अमोंग देमसेल्फ। हम अपने मतलब देमसेल्फ उनके लिए, जिस जो फैमिली में, फैमिली के मेंबर्स हैं, वो अपने आप में उस प्यार को और केयर को, वो हमेशा अपनी बातों को शेयर करते हैं। इट हैज़, उसमें कौन कौन होते हैं? ब्रदर, फादर, मदर, सिस्टर्स, ये सारे जने होते हैं, ठीक है, ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं हमारे, तो इट हैज़ ये कर सकते हैं हम, ठीक है। Now complete this sentences about the house and home. House और होम की कुछ सेंटेंसेस लाइक आपको कंप्लीट करने हैं। माय House इज, अब आपका House किससे बना हुआ हुआ है तो आप उसको लिख सकते हो। लाइक आप जिस सिटी में रह रहे हो या जिस जगह पे रह रहे हो, चाहे स्नो वाले एरिया में रह रहे हो या जहाँ गर्मी पड़ती है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग हाउसेस का लाइक बनावट अलग अलग हो जाती है। जैसे कई बार कई जगह पर सिर्फ वुड के ही मकान बनते हैं अलग अलग, जैसे आप कच्चा House, पक्का House, तो अलग अलग टाइप के हाउसेस होते हैं, तो वो अलग अलग चीज़ मटेरियल के बने होते हैं। तो आपका House किससे बना हुआ है, आइदर इज़ कच्चा House और पक्का House क्या है, ठीक है, वो किससे बना हुआ है।
वो आप लिख सकते हैं। जैसे लाइक आप बोल सकते हैं अगर इट इज़ पक्का house like brick, wood, steel, iron rods इससे बना हुआ है, तो आप ऐसी चीज़ें लिख सकते हो। ठीक है, a house is made up of brick, wood, stones. Okay, तो इस तरह विंड और it has windows, doors, courtyard and etcetera, इस तरह से आप कर सकते हैं। The best thing about my home is, आपके House के बारे, आपके सॉरी होम के बारे में आपकी क्या सबसे बेस्ट थिंग थिंग है, मतलब सबसे अच्छी चीज़ क्या है, वो आपने अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हो कि मेरी फैमिली मुझसे बहुत प्यार करती है, उसमें सारे फैमिली मेम्बर्स क्या करते हैं, एक दूसरे से प्यार करते हैं। The best thing about my house is that a loving and caring family lives there. My family members unselfishly help each other. वो अपने मतलब बिना स्वार्थ के एक दूसरे की क्या करते हैं, मदद करते हैं। And shares their problem, their मतलब हैप्पीनेस, कुछ भी लिख सकते हैं, जॉय एंड ग्रीफ्स और लाइक इस तरह से हम इसका आंसर लिख सकते हैं। Okay, so this is your poem a house a home. Okay, in next lecture we will discuss और we will read the next poem. Till then, bye bye.